पहला टॉपिक है तपलीगी जमात के बारे में बाईयों बताना चाहता हूँ आप सभी लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि तपलीगी जमात आपको याद होगा जब ये मरकस नॉडा में ये नॉडा कह रहा हूँ निजामुत्दीन में जब ये पूरी इसकी न्यूज आई की तबलीगी वालों ने देखो करोना फिला दिया और सोल्ड मीडिया ने पूरा प्रोपगैंडा फिलाया भाजप्पा ने उस प्रोपगैंडा को और आग दी और हवा दी और आपको पता है फिर एक तुरंत इस देश में जब से 6 साल से मोधी सरकार बनी है तो इनको ये लोग मौका ढूंडते हैं कैसे मुसल्मान समाज के खिलाफ जो है इनको बस मौका मिल जाए कुछ बखवास बोलने का उनके खिलाफ अपनी शडियन्त अपने प्रोपगैंडा को और बढ़ाने का तो वो मौका मिल गया और इनके foot soldiers आजकल sold media है तो sold media में इनका जो lieutenant colonel है उसका नाम है अणनब गोस्वामी इनका एक और captain है उसका नाम है सुधीर चौधरी इनकी एक lady इनकी major है उसका नाम है रूबिका लियाकत फिर इनका एक और captain है नाम है उसका चौरसिया जो है दीपक चौरसिया इस प्रकार के आठ दस channel या पात साथ channel और यही यह आठ दस दस यह जो anchor इनको बोलते हैं anchor होता है न शिप में एक लोहे का dead anchor जिसका दिमाग नहीं होता है इसलिए इन लोगों को anchor बोला जाता है जो कि लोहा basically होता है उसको फिक दिया जाता है पानी में ताकि यह ship जो है रुके रहे ship drift away ना करे तो इसलिए इन लोगों को भी anchor बोला जाता है क्योंकि दिमाग में लोहा है दिमाग तो होता नहीं है इंके में तो ये सोल्ड मीडिया वालों ने अपना प्रॉपेगेंडा चला दिया मुसलिम समाज के खिलाफ जैसे कि सारा कोविड नाइंटीन भारत में तब्लीगी जमात वाले ही लाए उसके बाद आपको याद होगा उसके बाद कम से कम एक महीने तक मुसल्मान समाज के खिलाफ जो ह करीब मुसल्मान था जो सबजी बेचे लोग उससे सबजी ना खरी दे प्रॉपेगेंडा शुरू हो गया कि ये तो ये तो नोट में भी जो है थूक लगा देते हैं सबजी में भी थूक लगा देते हैं ये बड़े करवण हैं ये बड़े करवण हैं और ये प्रॉपेगे कि सरकार बनींग की सरकारी इसी पे है कि हिंदू मसल्मान डिवाइड करो दंगे कराओ प्रोपगेंडा फिलाओ वोट लो क्योंकि इन्होंने ये चीज जान लिया है कि भारत में 90 करोड हिंदू हैं उसमें करीब 30 करोड जाहिल हिंदू हैं तो इन जाहिलों की टबरों को इन अपनी कुरसी का मज़ा लेकर के देश को लूटते रहेंगे तो ये चलने लगा मुहमत कैफ भाई गुट डट यू के जॉइन सोनू भाई गुट डट यू के जॉइन सबीर खान तैंक यू फिर जॉइनिंग हिमन भाई आप जुड़े रहें एक टॉपिक के बाद मैं जर तब्लीकी जमात पे एक महीना प्रोपगेंडा फिलाया गया देश में विश्यस प्रोपगेंडा और अग तीन दिन हो गये 21 अगस्त को चार दिन पाच दिन हो गये 21 अगस्त को Bombay High Court की औरंगाबाद बेंच ने तब्लीकी जमात के खिलाब सारे F.I.R. स्क्वाश कर दिये और कहा, after going through all the evidence, all the documents, everything that was there, after analyzing everything, Bombay High Court की division bench ने पाया कि तब्लीकी जमात का एक आदमी, एक आदमी भी responsible नहीं था COVID-19 को फिलाने का, in fact after going through the documents, यह बात तो हमनों मात से कह रहे हैं, उस समय से कह रहें कि कैसे उन्होंने permission मांगी, कैसे उन्होंने कहा कि हम लोग इतने लोग यहां हैं, फस गए हैं, हमें disperse होने दिया जाए, हमें vehicle दिया जाए, सारी उन्होंने बात करी, लेकिन, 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 बस भाई, सवा पाच महीने से लॉक्डाउन हैं, तो मैंने कहा, बाल भी थोड़े बड़े होगा हैं, मैं तेल लगा के रखता हूं पीछे, अथर बाइस बढ़ गई हैं, तो कल मैं गया था, सालोन ढूनने, लगा मुझे की चीज़े खुल गई हैं, थिंग्स आफ री बाल भी बैड़े हो, बिर खुल गई हैं, तो लिए हैं, नहीं थिज़े, नहीं तो कहा हैं, यह तो बाइस बड़ यह कंग छिला आपका लोड़े हैं, पर हूप कि तब्लीकी जमात के खिलाफ, एक रभ गई पर कॉपने लिएजे खुल मुदाने रॉपने लगा हैं, तो म प्रपगेंडा फिलाया which was fanned by the media, जो sold media के मैंने बात करी, ठीक है, and further they have said that they were treated unfairly, for which action should be taken, this is what Bombay High Court has held, okay, अब देखिये कमाल की बात है इस देश में, एक महीना sold media ने प्रपगेंडा फिलाया तब्लीकी जमात के खिलाब जैसे कि सारा COVID-19 इनों ने देश में फिला दिया, अब that not one member of the तब्लीकी जमात was responsible for this and they were treated unfairly, तो आप देखिली जो जो मीडिया है, पूरे देश की sold media वो ये हो गई है, मूँ पे ताला लग गया है, ऐसे करके, बंद करके, डीप सी में, डीप ब्लू सी में उन्होंने चाबी फेकती है, एक सब हश है, सन्नाटा, वो शोले में डा कर रहा है, कोई नहीं बात कर रहा है, अब क्यों नहीं ये sold media वाले, क्यों नहीं अन्नब गोस्वामी जो है, अपने नौ बजे टीवी पे भारत बोलता है, पे कहें, कि I'm sorry तब्लीकी जमात, मैंने गलत किया, रूपी का लियाकत क्यों नहीं है, अपॉलिजी दें, ये अगस्त को Bombay High Court की judgment आई, मेरे YouTube channel, मेरे नाम से Anupan Tripathi, YouTube channel पे जाएगा, आप लोग, आप मैंने वीडियो बनाई, उसी दिन, इसके बारे में details दी, हाँ, judgment के भी excerpts मैंने उसमें शेर किये है, वो आप लोग देखेगा जरूर, हाँ, और उसी दिन, और आज भी मैं, मैं, I want to take this opportunity to, to apologize to every member of the Tapliki Jamaat and the entire Muslim community, the 25 crore, my brothers and sisters, on behalf of the 136 crore Indians who treated them unfairly, क्योंकि मैं apologize करके, छोटा नहीं होता हूं मैं और बड़ा हो जाता हूं, लेकिन मैं जानना चाहता हूं कि ये जो sold media वाले हैं, जिनोंने vicious propaganda चलाया, वो कब sorry भूलेंगे, when will they repent, when will they say sorry, in this country, where saying something against a certain religion or a deity or a god, leads to violence, leads to riots, in a country like that to do this false propaganda for a month, एक महीने चलाना ऐसे, एक पुरी community के खिलाफ, अच्छा, आप मुझे ये बताईए, एक मेरा चूटा सा सवाल है, COVID-19 का पहला patient इंडिया में पाया गया 30 January को, एरपोर्ट से लाइट गया, आपने एरपोर्ट सील नहीं किये, अपने 21 मार्च तक, मैं जानना चाहता हूँ कि, कि जनवरी, फरवरी और 21 मार्च तक, एरपोर्ट ना सील करने के कारण, क्या वो कारण था COVID-19 के फैलने का, कि तब्लीकी जमार्च जो यहां पे आए थे, आपसे permission लेके, आपका visa लेके, ठीक है, बता के कि हम यहां क्या करने आए, और पहली बार नहीं यहां थे, वो हर साल आते हैं, for their religious activity, there's nothing wrong with it, and you're the ones who gave them the visa, you permitted them, you permit them, they sought permission, you gave them permission, they came, they did what they came for, not to spread corona, but to do their religious activity, that they do every year, और आपने ऐसा प्रोपेगेंड़ा पहलाया, जैसे कि वो आई थे, करोना पहलाने के लिए, और आप जो है, मादे प्रदेश में बैठके, सरकार बना रहे थे, MLA's को खरीद फरोत रहे थे, उस समय करोना नहीं फैलवा था, जब आप रैली कर रहे थे, बड़ी-बड़ी मीटिंगें कर रहे थे, राजिस्तान में सरकार गिराने की कोशिश कर रहे थे, तब नहीं करोना फैलवा था, फरवरी में नमस्ते ट्रम्प कर रहे थे, सवा लाख लोगों को स्टेडियम में कठा कर रहे थे, बाजू से बाजू, कंधा से कंधा मिला करके, तर नहीं करोना फैलवा था, उस नमस्ते ट्रम्प के लिए आपने बाहर से कितने फ्लाइट से में हजारों लोगों को बुलाया होगा उस समय नहीं करोना फैलवा था लेकिन करोना को जल्दी से एक religion दे दो भाई religion का नाम है Muslim समाज इन्होंने करोना फिलाया ताकि जो 31 करोड 25 करोड इनके अलड़ गमार जाहिल Hindu समाज के लोग हैं जो इनको vote देते हैं वो पागल हो जाएं तफलीकी शेमफुल अब जजमेंट आगई तो इन मुनें खुलवा लखवा मार गया है सबकी जबान को परालेसिस हो गया है तो आप लोगों को शर्न नहीं आती है ताइक यू अभी भाई लुक्स क्रांथी का रही ताइक यू भाई लुक्स का क्या करना है भाई बस थोड़ा सा अच्छा काम करने थोड़ी अच्छी अपनी सोच को आगे ले आए and if I can just encourage and inspire even one person to do something better than what he is already doing for himself, for his family and for his country I'll be happy भाई तो बस यही कहना चाहता था भाईयो यह तबलीकी जमात का मैं कहना चाहता था कि वाई, there is a judgment of the Bombay High Court or Angabad bench 21 August की full judgment है judgment ने होल्ड की है, not one person from तबलीकी जमात was responsible for COVID-19 judgment ने further कहा है, they were treated unfairly उन्होंने further कहा है कि the media targeted them and fanned these communal, you know, these sparks and fire against them and they were treated unfairly तो मैं आप लोगों से यह शेर करना चाहता था और फिर से हाद जोड के मुसल्मान समाज और तबलीकी जमात के एक एक मेंबर से मैं भारत के 136 करोड लोगों के वेहाफ पे उनसे माफी मांगना चाहता हूं for being treated unfairly, I'm sorry for the jahil 30 crore Indians, okay, and I'm sorry for the jahil and sold media that did this propaganda against you and treated you unfairly for which you had to go through so much trouble in already these troubled times of COVID-19. I am sorry, I just want you to know that whenever, next, after seeking the requisite permissions, etc., you want to carry out your villages activities, you want to roam about in India, you want to do the things that you want to do, please do your most welcome. we would be honored and privileged to have you here in Delhi, in India, in Bharat. Thank you so much. Never mind a few of these bhajappa ke jahil supporters and their jahil andbats and the sold media, what they have to say, this country belongs to us, not to these idiots and you are most welcome in our country. Thank you. you